हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर Vaibhav Srivastava के साथ। और उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं एफसीआई के डिटेल syllabus के बारे में। इनफैक्ट आप सब लोग जानते होंगे, कहीं ना कहीं से आप लोगों ने अपडेट कर रखा होगा कि इसका syllabus क्या है। बट दोस्तों आज का जो syllabus हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं ये कहीं ना कहीं कई सालों से चले आ रहा है, जो पैटर्न है उसके ऊपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और इस बार <coughs> सॉरी माफ कीजिएगा, <coughs> इस बार आपको थोड़ी चीजें डिफर देखने को मिलेंगी, क्योंकि यार डिफर इस चीज के लिए देखने को मिलेंगी क्योंकि आ, कहने का मतलब क्या है कि इस बार आपका जो एग्जाम है वो आईबीपीएस कंडक्ट करवा रहा है। और दोस्तों आपके इस बार के प्री के एग्जाम में ही आपका जीए है, जीए कह लो, जीएस कह लो, जीके कह लो, डजंट मैटर, जो भी है, तो वो आपके प्री में भी है और मेंस यानी पेपर वन फेज वन में भी है, फेज टू में भी है। तो दोस्तों आपको कुछ न कुछ चीजें डिफर होंगी, वो सारी चीजें हम आपसे अपडेट कराने वाले हैं। पुराने पैटर्न को हम लोग फॉलो करेंगे और उसका जो syllabus होगा वो डिस्कस करेंगे। और करंट अफेयर में किन किन मुद्दे, जो हमारा पर्टिकुलर टॉपिक होगा करंट अफेयर, उससे जो भी टॉपिक आपसे क्वेश्चन पॉइंट आउट हो सकते हैं जिस जिस टॉपिक से, वो सारा कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं यहां पर। तो भाई फटाफट आ जाइए जल्दी जल्दी सबके सब लोग। और जो हमारे नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि लाइव नोटिफिकेशन क्लासेस की मिलती रहे आपको यार। तो भाई फटाफट आ जाइए जल्दी जल्दी सबके सब लोग, ठीक है। और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों आपको बता दें, स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि food corporation of india के बहुत सारे पोस्ट होते हैं, जैसे DEPOT है, GENERAL है, ACCOUNTS है, टेक्निकल है, ठीक है, सॉरी, इन सब के रिगार्डिंग एक डेडिकेटेड बैच, सॉरी यार, एक डेडिकेटेड बैच भी आपका स्टार्ट हो चुका है। और दोस्तों वो आपका बैच लाइव होने जा रहा है आपका ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर से। आपको ज्वाइन करना है, आपको कोड याद रखना है वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के आप इसमें इनरोल करा सकते हो एफसीआई एजी ग्रेड थ्री में, ठीक है। सारे आपके, चाहे आपका ACCOUNTS हो, GENERAL हो, या फिर आपका, आ, आ, DEPOT हो, या फिर टेक्निकल हो, आपका सबका पेपर वन सबका कॉमन होने वाला है, जहां पर आपके करंट अफेयर आपको मिलने वाले हैं। तो आप इस कोड के साथ इनरोल इसमें करा सकते हो, ठीक है। तो आते हैं यार, स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि ये हमारा फेज वन का पेपर वन का पेपर पैटर्न है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आप यहां पे देख सकते होंगे आपके चार सब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं, या आपके सामने जो है क्या है कि आपका English language, reasoning ability, numerical aptitude, general studies. ये आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन 25, 25, 25, मैक्सिमम ऑफ 25 और ड्यूरेशन क्या है 15-15 मिनट। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। यहां पर 15-15 मिनट के ड्यूरेशन से आपको यहां पर देखने को मिल रहा है, यानी कि जो भी है। अब हम आपका इन सब का क्या होगा, जो इन सब में टॉपिक पूछे जाएंगे, तो इसको डिटेल्ड टॉपिक अब हम लोग आपसे अपडेट कर लेते हैं कि क्या-क्या पूछा जाएगा। लगा दीजिए यूट्यूब पे सर, कोई नहीं लगाइए, ठीक है। तो आप अगर हम बात करें तो यहां से आ, नॉर्थ जोन में मैं फॉर्म फिल कर सकता हूं सर, मैं ईस्ट जोन से हूं, क्या नॉर्थ जोन? आपको आ, आ, आलोक प्रसाद सर आ, आपको बता दें कि अगर आप जिस जोन से हो, जहां पर आपको जॉब, आपको सेंटर अलॉट होगा, उसी जगह पर उसी जोन में सेंटर अलॉट होगा सर, वो गौर कीजिएगा इसमें, ठीक है, ये ध्यान रखना है। हरप्रीत सर एग्जैक्टली अगर आपका टाइमर फिक्स यानी टाइम मेंशन किया गया तो आपका सेक्शनल भी होना चाहिए। इसमें कहीं आप ऑफिशियली मेंशन तो नहीं हुआ है कहीं, बट इसके लिए आप टाइम दे दो मेरे को, हम नेक्स्ट क्लास में आपको अवश्य यानी इसके रिगार्डिंग जरूर हम आपको बताएंगे कि क्या इसमें सेक्शनल कट ऑफ होगी या नहीं होगी, ठीक है। हरप्रीत आते हैं यार, यहां पे देखते हैं। अगर हम बात करें इंग्लिश लैंग्वेज की, इंग्लिश लैंग्वेज जो हमारा पुराना पैटर्न रहा था उसमें जो देखने को मिला, मिला था वो था दोस्तों क्या, बेसिक ग्रामर यानी जो नॉर्मल ग्रामर से आते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच जो हो ये सारी चीजें वो तो थी ही, error detection, reading comprehension, cloze test, fill in the blanks, vocabulary, ठीक है, एंड एंटोसाइनो, पाराजंबल और सेंटेंस रीअरेंजमेंट। ये आपके कुछ बैंक वाले हैं, इसमें आपको एसएससी वाले पैटर्न को भी ऐड कर लेना होगा, क्योंकि इस बार आपका एसएससी भी देखने को मिलेगा इस बार, यानी कि जो भी आपका पेपर वन है, फेज वन होगा, इंग्लिश लैंग्वेज यानी इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ, आप सब कुछ यानी दोनों चीज आपको देखने को मिल सकती है। क्योंकि आपका अगर हम बात करें यहां पर, आप गौर करोगे यहां पे एक चीज समझना मेरी बात, एसएससी में देखो पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स का, ये चीजें जो हैं ये एसएससी का कॉन्सेप्ट है। ये जो पच्चीस पच्चीस वाला सेक्शन यानी कि 25, 25, 25 वाला इश्यू है, ठीक है। तो दोस्तों ये चीजें याद रखना। और आपका जो ड्यूरेशन है, टाइम ड्यूरेशन है, ये टाइम ड्यूरेशन दोस्तों आपका कितने मिनट का है, 15 मिनट। और टाइम ड्यूरेशन कौन से एग्जाम में होता है, तो बैंक के एग्जाम में, यानी कहने का मतलब ये चीज बैंक के एग्जाम का है और ये एसएससी के एग्जाम का है। तो यानी कि हमारा जो पेपर होगा वो बैंक और एसएससी दोनों का मिक्सअप देखने को मिल सकता है इस बार, ठीक है। तो दोस्तों ये चीजें ध्यान रखना आप लोगों ने, ठीक है। ओके, अच्छा सुफिया शाहीन, अच्छा कहां पे बेटा, महेंद्रा किस स्टूडेंट, किस ब्रांच के, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आप लोगों ने। फिर आते हैं दोस्तों अगले पॉइंट की बात करते हैं, रीजनिंग एबिलिटी की बात करते हैं। तो रीजनिंग में क्या होगा, arrangement and pattern, syllogism, analogy, ठीक है, inequality, puzzle and sitting arrangement, direction distance, blood relation. ये दोस्तों आपके बैंक वाला है। इसमें आपका देखो, इसमें आपको किसका भी ऐड देखने को मिलेगा, एसएससी का भी पैटर्न देखने को मिल सकता है आपको यहां पर, ठीक है। यहां पर आपका एसएससी का भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है रीजनिंग, यानी कि बैंक वाले तो होंगे ही होंगे, साथ ही साथ आपके एसएससी के भी होंगे बच्चे, ये भी ध्यान रखना आप लोगों ने। अच्छा गोरखपुर ब्रांच, ओहो, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपका अरेंजमेंट पैटर्न, सिलॉग, एनालॉजी। ये देखो, ये जो हम आपका बेसिक यानी जो आपका पैटर्न था जो आपका बोला गया है वो हम आपको बता रहे हैं, साथ ही साथ आपका एसएससी का भी यहां पे देखने को मिल सकता है, एसएससी वाले जो रीजनिंग का पैटर्न है वो भी देखने को मिल सकता है आपका, ठीक है। फिर आते हैं दोस्तों अगले में, हमारा आता है न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड की बात करते हैं। यहां पे आपको बहुत सारी चीजें दिख रही होंगी। यहां पर आपका अभी आपका एसएससी वाले मैथ का तो बचा हुआ है, एसएससी वाले क्वेश्चन देखो 25 क्वेश्चन आ रहे हैं, तो 25 में कम से कम आप ऐसे मान लो 50-50% बैंक और 50 एसएससी, ये दोनों हो सकता है, ये अनुमान लगाया जा रहा है, क्योंकि ना तो इसको एफसीआई ने कहीं मेंशन किया, ना तो कहीं ऑफिशियली कहीं लिखा हुआ है कि ये होगा। ठीक है, तो आपका यहां पे एसएससी का भी पैटर्न होगा। यहां पे देख सकते हो बेसिक कैलकुलेशन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये बैंक वाला, time and work, speed and stream, time and distance, simple interest and compound interest, DI, number series, arithmetic problems, ये आपके बैंक वाले कॉन्सेप्ट हैं। और इसी के साथ साथ आपको एसएससी का भी चीज देखने को मिल जाएगा। यहां पर आपको मेंसुरेशन भी देखने को मिल सकते हैं एक दो क्वेश्चन आपको। आ, देखो अलजेब्रा वगैरह तो बहुत ज्यादा नहीं बता पाएंगे इसके बारे में, लेकिन आपका यह अनुमान लगाया जा रहा है कि एसएससी वाला भी पैटर्न होगा, क्योंकि हमने आपको पहले ही बताया कि जो इस बार का पैटर्न है इनका, इस बार का पैटर्न आपका जो 25 25, वो चीजें क्या होंगी, वो चीजें भाई आपका ये एसएससी का कॉन्सेप्ट का है, लेकिन उन्होंने जो टाइम 15-15 मिनट का टाइम फिक्स किया ना, ये बैंक का कॉन्सेप्ट है। तो अब यहां दोनों देखने को फंस रहा है मैटर, सब लोग बड़े कंफ्यूज हैं इस चीज का कि क्या हो सकता है। तो यहां पर एसएससी भी आपको ध्यान रखना, ऐड करना है। अब आते हैं मेन मुद्दे के ऊपर, अपने जीए के ऊपर। दोस्तों यहां पर हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं कि हमारे करंट अफेयर्स के कौन से टॉपिक किस मुद्दों से क्वेश्चन आ सकता है हमारा। हमें 5 क्वेश्चन ही पढ़ना है, लेकिन 5 क्वेश्चन हमारा श्योर होना चाहिए। 25 में से 5 बहुत बड़ा वेटेज है भाई, मामूली बात नहीं है। ठीक है, तो दोस्तों यह ध्यान रखना, यहां पे ये देखो history, geography, economy and general science, ये और ये हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं यहां पर करंट और इकोनॉमी। दोस्तों इकोनॉमी में जो टॉपिक होगा, हम आपको यहां पे जो मेरा सब्जेक्ट होगा इसको हम अच्छे से टॉपिक वाइज हम बता देते हैं, इसके बाहर कुछ नहीं आने वाला। जिसमें हमारा क्या हो जाएगा, इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री वाला पोर्शन होगा। इंडियन बैंकिंग कुछ दोस्त हमारे अच्छे से जानते होंगे, जिन्होंने पढ़ रखा होगा ये सब जानते होंगे। ठीक है दोस्तों, इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री और दूसरा क्या था, आरबीआई, इसी आरबीआई इन मॉनेटरी पॉलिसी, इतना बैंक की डेप्थ की तरह, बैंक में डेप्थ की तरह अपडेट, बिल्कुल डेप्थ में जाके, डेप्थ में जाके अपडेट नहीं करना आपको इसमें, डेप्थ बोल रहे थे माफ कीजिएगा, डेप्थ में यानी गहराई में जाके पढ़ना नहीं है, इकोनॉमी बस इकोनॉमी की लैंग्वेज में। ठीक है, और दोस्तों आपका क्या होगा यहां पर, तो यहां पर आपसे पूछा जाएगा मार्केट, मार्केट यानी बाजार, फिर आता है आपका नेशनल इनकम, नेशनल इनकम यहां पे देखने को मिलेगा आपको, फिर आता आपका बजट, बजट से भी क्वेश्चन आ सकता है आपका, फिर आता आपका क्या, प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन जो अभी एग्जिस्ट नहीं कर रहा है लेकिन क्वेश्चन तो आते ही हमारे, तो ये वाले आपके इकोनॉमी के टॉपिक हैं। फिर इसी में एक आ जाता है एग्रीकल्चर, ठीक है, एग्रीकल्चर, ये आपसे क्वेश्चन यहां से आपके दो या तीन क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों देखो, इसके बारे में, इसके बारे में और इसके बारे में शायद हमें आपको पता होगा ये अनलिमिटेड है, कहते हैं अथाह है, जिसको आपको शायद अपडेट करना शायद पॉसिबल ना हो या फिर हम बता ना पाए यहाँ पे, ये तो आपको सर ही बताएंगे। अब बची बात मेन मुद्दे की, आप बोलोगे वैभव सर करंट अफेयर आप ही डील कर रहे हो, आप बता दो करंट अफेयर में क्या-क्या आ सकता है। तो भाई मेरे करंट अफेयर की बात करें, इसके लिए तो पूरा चिट्ठा बना के रखा मैंने। पहले आप देख लो, अभी हम आपको बताते हैं। आ, आप यहां पे देखो करंट अफेयर्स डिटेल टॉपिक अगर हम बात करें तो अब समझना मेरी बात गौर से देखते चलना, आपको जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे, ठीक है, एफसीआई के एग्जाम के लिए, चाहे वो एजी टू हो या एजी थ्री, ठीक है, इसमें आता है इंपॉर्टेंट इवेंट्स वेन्यू। जैसे, जैसे समझना, हम आपसे पूछ ले जी सेवन का वेन्यू, जी ट्वेंटी का वेन्यू, ठीक है, ऐसे आसियान का वेन्यू, ये याद रखना, एशिया कप का वेन्यू, एशिया कप का वेन्यू, एक एग्जांपल, यानी कि कोई सा भी जो इंपॉर्टेंट इवेंट चल रहा है उसका वेन्यू कहां पर है, वो आपसे एक क्वेश्चन आ सकता है, ये इंपॉर्टेंट है। जैसे कॉमनवेल्थ गेम्स कहां हुआ था, पहला चीज। दूसरा वर्ल्ड कप, वर्ल्ड कप 2023 कहां होने वाला है, ठीक है, या फिर, या फिर आ, ऐसे आ सकता है कि winter sorry summer Olympic, summer Olympic अगला दो हजार, आ, चौबीस में कहां होगा या 2032 वाला कहां होगा, ये आपका इंपॉर्टेंट इवेंट्स वेन्यू है, ये ध्यान रखना है। चाहे स्पोर्ट्स हो, चाहे समिट्स हो, या फिर कोई सा भी वेन्यू हो, डजंट मैटर, वो एक हिसाब से पूछा जा सकता है जो वेन्यू रहेंगे, ठीक है। Science and technology, science and technology से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपका, ठीक है। श्रीकांत सर आपके, आ, भाई आपका जो, आ, हाँ जोगेंद्र सर ऑफकोर्स यार ये सब हम पढ़ाएंगे यार, मेरी जिम्मेदारी है मेरे भाई, डोंट वरी, हम आपका, आ, syllabus भी तैयार कर रहे हैं और इसको हमको बताना भी है, तो बस आपका टाइम दीजिए, आपको बहुत जल्दी आपके पेड बैच में हम मिलेंगे आपसे, जोगेंद्र प्रधान सर। और श्रीकांता सर एसएससी का पैटर्न क्या क्या होगा सर? श्रीकांता सर एसएससी में मेरे भाई आपका वेट कर लीजिए, हम एसएससी का भी क्लास, एसएससी के जो टॉपिक होंगे वो भी हम ऐड करा देंगे, उसमें जो जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, मेरे को टाइम तो थोड़ा कलेक्ट कर रहे हैं डाटा, देन उसके बाद बताएंगे। अभी तो हमने बैंक वाला बताया है, आपका एसएससी वाला भी जो होगा वो भी ऐड ऑन करेंगे कि ऐसे भी क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। श्रीकांत सर अभी दे देखिएगा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करें यार, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में दोस्तों आपको ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि कोई इंटरसेप्टर मिसाइल हुआ, ठीक है, या, या, या फिर ऐसे कह सकते हो कि आपका सरमत है, हर्मिट है, ये मिसाइल किस कंट्री के हैं जिनका नाम है, जुलजना नाम का सैटेलाइट किस, इस, इसमें किस कंट्री ने लॉन्च किया, ईरान ने लॉन्च किया। तो ऐसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी से एक क्वेश्चन आपका देखने को मिल सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बुक एंड ऑथर। दोस्तों बुक एंड ऑथर की बात करें मेरे लाल, तो बुक एंड ऑथर से एक क्वेश्चन देखो, अब यहां पे सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है कि बुक एंड ऑथर से क्या आ सकता है। यार मेरे भाई सही बताया ना, बुक एंड ऑथर कुछ फिक्स नहीं है, आपका तीन दिन चार दिन पहले का भी उठा सकता है, तीन महीने पहले का भी उठा सकता है और नौ महीने पहले का भी उठा सकता है। तो इसमें बुक एंड ऑथर जो कंट्रोवर्सी में होती है वो ज्यादा न्यूज में होता है।
जैसे याद है why I am a Hindu, ये था शशि थरूर की बुक, ये बड़ी कंट्रोवर्सी में थी, ये एग्जाम में क्वेश्चन पटक दिया आपका, ठीक है। या फिर था आ, एक बुक आई थी बहुत पहले, बहुत फेमस रहा था कि आ, वो बुक थी, आ, आपने सुना होगा अभी, या तो उनके ऊपर बुक आ सकती है आ, जिन्होंने अभी बुक लिखा था और जिनको जिनको अभी चाकू घोंप दिया गया, जिनकी आंख वाख फूट गई, आपने सुना होगा, न्यूज में रहा भी था, ठीक है। और आप बखूबी जानते होंगे वो उनका जो कंट्रोवर्सी में न्यूज था, तो उनके बुक कौन सी बुक थी उसके बारे में न्यूज आ सकता है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कोई सा भी, ठीक है। दोस्तों एमओयू, एग्रीमेंट और लोन से बारे रिलेटेड क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं आपके। एमओयू, एग्रीमेंट और लोन से रिलेटेड टॉपिक भी क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। एमओयू क्या है? मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, एग्रीमेंट और लोन। अगर इसकी बात करें तो इंडिया, जैसे इंडिया को वर्ल्ड बैंक ने इतने का लोन दिया इस स्टेट के लिए, एजुकेशन सेक्टर को प्रमोट करने के लिए या फिर टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, ये सारा कुछ एमओयू वाला हुआ। टेम्पल्स नेम आपको पता होगा, बृहदीश्वर टेम्पल, काशी विश्वनाथ टेम्पल अभी न्यूज में था, याद है, वो ज्ञानवापी मस्जिद की वजह से, ठीक है। तो आपके जो कंट्रोवर्सी न्यूज है, कंट्रोवर्सी टेम्पल्स हैं, उनके नाम हाईलाइट रखते हैं, वो आपके क्वेश्चन आ सकते हैं। Newly appointed CM and governor, अब आप बोलोगे न्यूली अपॉइंटेड कहां है वैभव सर, तो आपको बता दें आपने बिहार में देख लो अपने, ठीक है, बिहार में आप देख सकते हो दोस्तों। फिर आपके गवर्नर कौन है, तो आपका गवर्नर आप कहीं से भी उठा के चेक कर लो, किसी स्टेट के भी एक गवर्नर या सीएम के बारे में क्वेश्चन देखने को मिल सकता है आपका यहां पे, ठीक है। अगले पॉइंट को बात करें गवर्नमेंट स्कीम्स। जैसे दोस्तों अभी में क्या हुआ, अभी स्कीम लॉन्च हुआ वात्सल्य, तो वात्सल्य किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया? डब्ल्यूसीडी। वात्सल्य मतलब प्यार, दुलार, लाड करना, माता मां अपने बच्चे को प्यार करती, पुचकारती है, तो वो क्या होगा? वो होगा वात्सल्य करना। Vatsalya WCD, women and child development ministry. ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है आपका। क्वेश्चन ये भी आ सकता है आंचल, आंचल कहते हैं मां का आंचल, आंचल, तो आंचल मतलब क्या, जो मां अपने बच्चे को दूध पिलाती है तो आंचल से कवर कर देती है, आंचल। तो गर्भवती महिलाओं के लिए आंचल नाम का स्कीम किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया? तो राजस्थान। तो आपको ऐसे याद रखना है, मतलब ये थोड़ा बनाना पड़ेगा, और आप करंट अफेयर पढ़ रहे हो तो करंट अफेयर ऐसे ही पढ़ना पड़ेगा, कुछ कहानी बना के, कोई ना कोई एजेंडा, कोई ना कोई थीम होता है, कोई स्कीम लॉन्च होती है तो उसके बिहाफ पर, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। अपॉइंटमेंट्स, एक अपॉइंटमेंट पूछा जा सकता है, जैसे नीति आयोग के डब्ल्यू सीईओ कौन है, नीति आयोग के वाइस चेयरमैन कौन है, ठीक है। ऑबिचुअरीज, एक क्वेश्चन आ सकता है ऑबिचुअरी से यार, कोई सा भी क्वेश्चन, जैसे एक क्वेश्चन, एक बहुत बहुत बेसिक क्वेश्चन आपको लगे कि वैभव सर ऐसा आ सकता है क्या, बट देखने को मिला है। जैसे हम क्वेश्चन करें भाभी जी घर पर हैं, सुनना मेरी बात, भाभी जी घर पर हैं, उसमें किसका? मलखान का रोल प्ले करने वाले एक्टर जिनका निधन हुआ, इनमें से क्या नाम था, या फिर क्या नाम ही पूछ लिया, ये जो अभी फेमस अभी न्यूज में थे, इसमें किस सेक्टर से बिलोंग करते हैं, तो वो आपको याद ना ऑबिचुअरी। ये तो हम आपको समझा रहे हैं ना, ऐसा जरूरी नहीं आए ही, लेकिन हम आपको बता रहे हैं क्वेश्चन का तरीका कैसा हो सकता है, ठीक है। कमिटीज की बात करें, कमिटी यानी समितियां, जैसे new education policy, new education policy को लॉन्च करने वाली कमिटी कौन सी थी, किस कमिटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया न्यू एजुकेशन पॉलिसी, तो दोस्तों आपको याद रखना उस कमिटी का नाम है क्या, कस्तूरी रंजन कमिटी। कौन सी कमिटी? कस्तूरी रंजन कमिटी, ये याद रखना आप लोगों ने। ब्रांड एम्बेसडर से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कोई सा भी ब्रांड एम्बेसडर होगा आपका, उससे एक क्वेश्चन आ सकता है। Famous sports name and associated person, जो यानी कि जैसे सपोज दैट, अब सुना रवि कुमार दहिया किस खेल से संबंधित है, रवि कुमार दहिया, निखत जरीन किस खेल से संबंधित है जो अभी न्यूज में थी, ठीक है। आ, आ, नाम आ सकता है भाविना बेन पटेल जो एक पारा ओलंपियन है, इनमें से किस खेल से संबंधित थी। तो दोस्तों एक क्वेश्चन यानी सेलिब्रिटी यानी स्पोर्ट्स पर्सन उससे रिलेटेड न्यूज आपसे पूछा जा सकता है। जी हाँ जी हाँ हिमांशु भाई, दीपेश भान, वेल डन हिमांशु, या ऐसे ही क्वेश्चन आ सकता है यार, ये न्यूज में रहते हैं दीपे, आ, हिमांशु भाई, तो ऐसी चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ध्यान रखना आप लोगों ने। I hope कि आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी ये सारी चीजें। तो दोस्तों ये करंट के मुद्दे, मुद्दे हैं जो हम आपसे यहां पर अपडेट करने वाले हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों आपको बता दें, आप इन सभी बैचेस, आपके बैचेस हैं, या आपको ज्वाइन कर सकते हो वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के, आपका जनरल, टेक्निकल, ठीक है, डिपो, इन सारे आपके सारे सेक्शन में हम आपका करंट अफेयर डिस्कस करने वाले हैं। छोड़ो, ठीक है। अब इसके बाद होता है फेज वन और फेज टू। दोस्तों आपको बता दें कौन कौन से एग्जाम के फेज टू होंगे ये आपको पता होगा, जैसे जनरल, डिपो, इन सबका फेज, फेज टू में पेपर वन होगा, बाकी के फेज टू में पेपर टू, पेपर थ्री कुछ ऐसे होंगे, तो वो आपको पता होगा। डिटेल syllabus जब हमने करा रखा था उसमें मैंने बताया था, ठीक है। तो आपका पे-, फेज टू में पेपर वन होगा, यानी जनरल में भी दो, फेज वन में पहला पेपर जो अभी हम बताया मैंने syllabus, दूसरा फेज टू का पहला पेपर। तो फेज टू के पहले पेपर का आप कह सकते हो ये syllabus है आपका, English, reasoning, computer, numerical ability. आप चेक कर सकते हो पूरा। यहां पे देखो इंग्लिश लैंग्वेज में क्या है, देखो क्या पता, देखो अभी आपको लगेगा कि वैभव सर अभी आप एसएससी के लिए, तो हमें एसएससी वाला क्वेश्चन यहां पे देखने को मिलेगा सारा कुछ, एसएससी और बैंक मिक्सअप है। एक चीज और याद रखना, आपको बताते रहे क्या कि अभी इसके पहले जब हमने डिस्कस किया तो वो बैंक का पैटर्न था, अभी इसमें कुछ एसएससी के पैटर्न भी है, बैंक के पैटर्न भी है, ये दोनों मिक्सअप है। हाँ एग्जैक्टली मानसू, इसमें ईएसआईसी वाला syllabus मैच कर जाएगा मेरे भाई, एग्जैक्टली। स्टैटिक जीके भी यहां पर हम कवर कराएंगे आपको, ठीक है, ये भी मैच करेगा, देखना यहां पे।
ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट, इडियम फ्रेजेस, ठीक है, anto para completion, active voice, passive voice आपका एसएससी में आता है, spotting errors, fill in the blanks, error correction, ठीक है, error correction, phrase in bold and underline part, ऐसे करके आता है, preposition, sentence arrangement, substitution, passage completion, synonym, joining sentence, sentence completion, ये आपके एसएससी और बैंक देखो दोनों मिक्सअप है इसमें आपका, ठीक है। रीजनिंग में analogy, series completion, verification of truth of the statement, situation reaction test, direction sense test, classification, data sufficiency, alpha numeric, sequence puzzle test, blood relation, coding decoding, assertion and reasoning, arithmetical reasoning, operation of mathematics, Venn diagram, ये सारे मतलब एसएससी वाले पैटर्न भी आपको देखने को मिल जाएंगे यहां पर, जो यहां पर देखने को, यानी कि जो बैकएंड टीम से हम लोगों ने बात किया उन्होंने ये बताया, ठीक है। ये तो कंप्यूटर का है यार, कंप्यूटर को तो आप लोग समझ ही सकते हो। ये न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड है, आप देख सकते हो, mixture and alligation, mixture and ages and mensuration, permutation and combination, pipe and cistern, percentage, simple equation, problem and numbers, average, indices and surds, compound interest, volume, ठीक है, odd man out, probability, profit and loss, ratio and proportion, partnership, time and work, simple interest, ये सारे क्वेश्चन आपको मैथ वाले में भी देखने को मिल रहे हैं। ये जो टॉपिक है, बहुत ज्यादा आप अगर मेरे से उम्मीद करोगे कि मैथ, इंग्लिश और रीजनिंग हम बता लें तो बस हम टॉपिक का नाम बता पाएंगे। और इसमें जो आ, कह सकते हो कि टेक्निक, कुछ चीजें टेक्निकली ऐसे हैं जो मे भी आपको सर और अच्छे से एक्सप्लेन करें, बशर्ते syllabus आपका यही है जो आपको यहां पर देखने को मिल सकता है। और दोस्तों आपको मैंने करंट अफेयर के syllabus को एक्सप्लेन किया, करंट अफेयर इसके बाहर कुछ भी नहीं आने वाला, गारंटी है, लिख के लेना, जो क्लास करवाने वाले हैं उसके बाहर कुछ भी नहीं। करंट अफेयर लास्ट सिक्स मंथ हम करवाएंगे, बट आपको पीडीएफ में हम आपको दस महीने का टोटल पीडीएफ प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। जोगेन, जोगेन सर जीएस ही सिर्फ एसएससी लेवल का रहेगा, ऐसा नहीं है जोगेन भाई, आपका जीएस जो है वो आपका बैंक एसएससी दोनों मिक्सअप हो सकता है मेरे भाई, ठीक है। देखा ना, जीएस में आपका मेरे दोस्त आपका एसएससी में तो बस यही देखने को मिलेगा, ठीक है, ये ये और ये सारा, ठीक है। आप अगर अब इकोनॉमिक्स, अगर आप बैंकिंग अवेयरनेस पढ़ा होगा आपने तो मैक्सिमम चीजें आप इकोनॉमिक्स में आप अपडेट कर ले जाओगे, ठीक है। आप करंट अफेयर आपको हम अपडेट करा देंगे, वो मेरी जिम्मेदारी है। हिस्ट्री, ज्योग्राफी और जनरल साइंस, साइंस कहां से क्या आ जाए नो आइडिया, कुछ भी फिक्स नहीं, सारा ब्लैंक है। पॉलिटी ये भी ब्लैंक है, क्या पूछ लिया जाता है पॉलिटी में, सिविक्स में मैक्सिमम बेसिक क्वेश्चन आ जाए, आर्टिकल आ जाए, ठीक है, कुछ भी आ सकता है आपका, ठीक है। फिर आपका हिस्ट्री भी है तो उसमें भी कुछ भी आ सकता है। तो ये टॉपिक तो आपका रहेगा ही, ये आपका ये तो पता ही है। आपका जो भी चीज है ये आपको यहीं पर फेस करना है, ये सारी चीजें आपको यहां देखने को मिलेंगी। अगर यहां से निकलोगे तब आप फेज टू के पेपर वन में पहुंचोगे। और जनरल और DEPOT के लिए आपको बता दें, पेपर वन आपका फेज वन का, ये आपका ये तो सबको फेस करना है, ये वाला सेक्शन, ये वाला चीज सबको फेस करना फेज वन में। दूसरे फेज में आप जाते हो तो फेज टू में पेपर वन आपको फेस करना होगा, किसका किसका, DEPOT GENERAL का, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने।
जी हाँ, जोन वाइज कट ऑफ जाएगी Utkarsh, of course of course of course Utkarsh. जब इन्होंने फॉर्म फिल करने के लिए बोला है जोन वाइज, तो ऑफकोर्स सी बात है कट ऑफ भी जोन वाइज आएगी मेरे भाई, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहां पर आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। आपका ये देखो यूट्यूब पे क्लास तो होती रहेगी, यूट्यूब पे क्लास होती भी है। तो आपको एक चीज और बता दें, आपको लग रहा होगा कि बट अल्टरनेट डेज पे चल रही है क्योंकि स्लॉट का इशू है थोड़ा, मेरी क्लासेस है कहीं ना कहीं फंसी पड़ी हैं, तो इसलिए हम आपको बता दें कि क्लास का इशू होने की वजह से आपका थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम में चल जाता है, इसलिए अल्टरनेट डेज पे चलते हैं। अदरवाइज दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हो आप पेड बैच को। पेड बैच में देखो टेक्निकल आपको यहाँ पे देखें व्यू ऑल कर करना, आपको सारे बैचेस दिख जाएंगे। देखना ये देखो FCI two and three technical complete, यानी पेपर वन पेपर टू, यानी कि आपका टेक्निकल का है ये, ये आपका किसका है तो दोस्तों ये है टेक्निकल, ये है आपका क्या ACCOUNTS, ये है आपका DEPOT और ये है आपका यहां पर GENERAL का। तो GENERAL वाला अगर आपने फॉर्म फिल किया है तो GENERAL वाले पे व्यू ऑफर्स पर जाना है आपने और आपको कोड अप्लाई करनी है यहां पर वाई थ्री जीरो सेवन। कौन सा कोड? वाई तीन सौ सात, और इसको आप अप्लाई कर देते हो तो ये हो जाता है आपका कितना, तो दोस्तों ये हो जाएगा थ्री टू वन नाइन का। गुड्डू सर इसकी सैलरी पैकेज बहुत अच्छी खासी हैंडसम सैलरी है, ठीक है। आप, आपने देखा होगा हमने एक वीडियो भी हुई है चैनल पर सैलरी पैकेज के रिगार्डिंग, और कल हम इसके, आ, इसके जॉब प्रोफाइल के बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं कल शाम में पाँच बजे, ठीक है। शाम में पाँच बजे वाली क्लास में ज्वाइन करना और इसका जॉब प्रोफाइल क्या होता है वो भी आप एक बार देख सकते हो, हम इसको और अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये ध्यान रखना, आप ज्वाइन कर सकते हो इस कोड के साथ। आपका, आपका ये बैच स्टार्ट होने वाला है, तो आपको याद रखना कोड वाई थ्री जीरो सेवन। अगर इसके बुक के लिए जा रहे हो आप लोग, अगर बुक लेना है तो आपको कोड याद रखना है Y three zero seven S code, ये आपके बुक के लिए है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। तो thank you guys, आज के लिए फिलहाल इतना ही, और हम कल फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद। और कल हम आप इसके जॉब प्रोफाइल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, आपके छोटे से वीडियो में आपको बताएंगे एक्चुअल इसका जॉब प्रोफाइल क्या है, GENERAL, DEPOT और ACCOUNTS का, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर। जी हाँ जोगिन सर, ये दोनों मिक्सअप रहेंगे सर, दोनों मिक्सअप। पेपर वन में यानी फेज वन में आपको देखने को मिल सकता है बैंक का पैटर्न, फेज टू में एसएससी और बैंक दोनों देखने को मिल सकता है, यही अनुमान लगाया जा रहा है। अब क्या कितना हो सकता है सर, ये तो एग्जाम के बाद ही पता चल पाएगा मेरे।